दोस्तो अगर आपकी नाबी हीली हुई है तो उस हीली हुई नाबी को एक्सरसाइज करके कैसे ठीक करना है बैं आपको बताता हूँ सबसे पहले हमने जहां से अपना गूठा नीचे लिजा कर चेक कर लना है कि नाबी ठीक है कि नहीं ठीक है तो जालतर क्या होता है कि हम जब भी कोई काम करते हैं जा जब हमारे पेट में गर्मी पड़ जाती है उसके वज़ा से ना भी उपर जा नीचे दाइंबाई चले जाती है तो इसके लिए एक्सरसाई क्या है शोटी से एक्सरसाईज है आप घर पर कर सकते हो तो मैं आपको बताता हूँ दोस्तों आपने इस तरह से नीचे जमीन पर लेट जाना है ठीक है नीचे लेटने के बाद आपने क्या करना है कि इस टांग को इस गुटने पर ऐसे रखना है बीच में और इसे ऐसे लेकर जाना है प्रमीत पकड़ो इसको पाउं को पकड़ो थोड़ा से उपर से पकड़ो यहां से पकड़कर आपने यहां पर लगाना है एक बार लगा लिया है इसके बाद आपने इसे शोड़ देना है इसके बाद आपने दूसरी साइड पर करना है सेम प्रोसीजर ऐसे रखकर गुटने के बीच इसे ऐसे लेकर जाना है और जहां से पकड़ना है और एक बार यहा बिल्कुल सीधे होने चाहिए बाद में आपने क्या करना है कि दोनों टांगों को दोनों टांगों को ऐसे लेकर जाना है और दोनों पैरों को पकड़ लेना है पकड़ो ऐसा आपने 30 से 40 सेकंड रखना है तो दोस्तो इस तरह से आपकी जो नाबी हीली होगी वो बिल्कुल सेंटर में आ जाएगी इसके बाद आपने क्या करना है दोस्तों इसके बाद आपने फिर से यहां पर अंगूठा रखकर दबा कर देखना है तो आपकी जो हीली होई नाबी होगी तो विल्कुल सेंटर में आ जाएगी